Hi everyone, welcome to Genius Professor. This is me, your Abhishek sir, your master teacher of chemistry. So आज हम लोग करने वाले हैं chapter number 12 aldehyde ketones and carboxylic acid. तो इस चैप्टर में मैं सबको सबसे पहले आपको ना कुछ बेसिक समझा देता हूँ, ठीक है। तो अपने को ना इस चैप्टर में इन चार चीज़ों को ही सिर्फ और सिर्फ समझना है। फर्स्ट, फिर सेकंड आपको इसका प्रिपरेशन देखना है, इसको बनाते कैसे। थर्ड इसका आपको रिएक्शन देखना है, और फोर्थ लास्ट में इसका यूजेस। That's it, इतना ही है कुछ, और ज़्यादा कुछ है नहीं इस चैप्टर में। सबसे पहले देखो कार्बोनिल ग्रुप दिया हुआ है, तो कार्बोनिल ग्रुप का मतलब क्या होता है वो समझते हैं हम लोग। जैसे कि हमारे पास एक कार्बन होगा, फिर उसके बाद एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन होगा, मतलब इस कार्बन ने डबल बॉन्ड बनाया एक ऑक्सीजन के साथ, तो इसे हम कहते हैं कार्बोनिल ग्रुप। क्या कहते हैं बेटा? Carbonyl group. बट मेन बात क्या है, देखो यहाँ इस कार्बन को हम कहेंगे कार्बोनिल कार्बन। क्या कहेंगे बेटा? Carbonyl carbon. ये सब आपको छोटा छोटा बेसिक्स पता होना चाहिए। फिर उसके बाद यहां पर जो ऑक्सीजन है, this oxygen is called as carbonyl oxygen. Alright, it should be very very clear to you, right. Carbonyl oxygen कहेंगे। अब यहाँ पर हम आते हैं Aldehyde की तरफ। Aldehyde में कैसा रहेगा, आपको खुद को पता है कार्बन कितने बॉन्ड बना सकता है, चार बॉन्ड बना सकता है, राइट। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम जस्ट ना सिंपल एक तरीके से कार्बन है यहाँ पर, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है ना, उसको एक बॉन्ड उसका एच के साथ बना देंगे, ठीक है। तो ये ग्रुप बन जाएगा, इसे कहते हैं सी एच ओ ग्रुप। क्या कौन सा ग्रुप है बेटा? C H O group. So this group is called as, हमारे पास अब आ चुका है Aldehyde. अगर हम बात करें कीटोन की, तो कीटोन एकदम सिंपल है, जैसे यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ होगा, ठीक है, पर यहाँ पर ना आर आर हो सकता है या फिर आर आर डैश हो सकता है, इसको भी हम लोग आगे देखने वाले हैं, ठीक है। अब देखो Carboxylic acid में कैसा है, सी डबल बॉन्ड ओ रहेगा, ठीक है, और यहाँ पर रहेगा ओ एच। ऑलराइट, समझ में आ गया ना ये चारों भी, देख, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, सी ओ ओ एच, इसे कहेंगे Carboxylic acid. क्लियर हो गया रहेगा, राइट। अब आगे की तरफ चलते हैं हम लोग बच्चा, ठीक है, समय हमारे पास कम है, ओके। अब क्लासिफिकेशन पे आते हैं। देखो क्लासिफिकेशन में हमारे पास एक एलिफेटिक Aldehyde और दूसरा हमारे पास एरोमेटिक Aldehyde. सबसे पहले हम लोग एलिफेटिक Aldehyde को समझेंगे। इसमें कैसा है, Aldehyde बोला है, तो Aldehyde का मतलब अभी भी मैंने आपको बताया था, Aldehyde का मतलब क्या होता है, हमारे पास एक ग्रुप होता है सी एच ओ, इसे हम क्या कहते हैं, Aldehyde ग्रुप। तो इसके अंदर क्या करना है, इसके अंदर ना जस्ट सिंपल तरीके से अपने को ना एक आर अटैच करना है। क्या अटैच करना है बच्चा, आर, ठीक है। तो जैसे ही ये आर अटैच कर देंगे तो ये बन जाएगा एलिफेटिक। आर का मतलब ये है एलिफेटिक, ठीक है ना। ये आप लोग बात को एकदम प्रॉमिस कर लो और इसको याद रखो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं हम लोग, देखो यहाँ पर अगर हम लोग ने सी एच थ्री ग्रुप लगा दिया, सी एच थ्री मतलब मिथाइल ग्रुप होता है, तो इसे कहते हैं एसिटल्डिहाइड। जब यहाँ पे हम लोग C H three C H two लगा दिया, यानी कि ये दोनों कंबाइन होकर के क्या देता है अपने को, सी टू एच फाइव, ठीक है, यानी कि इथाइल ग्रुप। जब ऐसा अटैच होगा तो इसे कहेंगे प्रोपेन Aldehyde. क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर कार्बन कितना है, एक दो तीन, ठीक है ना, तो प्रोपेन Aldehyde. ऑलराइट, इसके बारे में हम लोग आगे भी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। चलो अब आगे की तरफ चलते हैं हम लोग, ठीक है बच्चा, इधर तक समझ में आ गया रहेगा। देखो नेक्स्ट, अब इसके अंदर अपने पास क्या है, यहाँ पर ना एरोमेटिक Aldehyde है बच्चा, कौन सा Aldehyde है? एरोमेटिक Aldehyde. तो एरोमेटिक Aldehyde समझने से पहले आपको नाम समझना पड़ेगा। नाम का मतलब ही क्या बोल रहा है? एरोमेटिक। एरोमेटिक का मतलब क्या होता है? बेंजीन रिंग, ठीक है ना। तो हमारा जो सी एच ओ ग्रुप रहेगा वो किसको अटैच रहेगा? ऊपर की तरफ देखिए, जो सी एच ओ ग्रुप है वो अटैच रहेगा हमारे किसी एक बेंजीन रिंग को। तो जब ऐसे रहेगा तो इसे हम कहेंगे एरोमेटिक Aldehyde, ठीक है। आप लोगों को लग रहा रहेगा कि ये सब पूछेगा, ये सब कुछ भी नहीं पूछने वाला है। मैं आपको बताता हूँ क्या पूछेगा। ये सब बेसिक्स है, ये सब नहीं पूछता है एग्जाम में, ठीक है ना। ट्वेल्थ में आप लोग, सेवन्थ एट्थ में नहीं हो और ये बोर्ड का पेपर है, ठीक है, डरा नहीं रहा हूँ, बता रहा हूँ। अब देखो क्लासिफिकेशन ऑफ Ketones. Ketones में सबसे पहले एलिफेटिक कीटोन। एलिफेटिक कीटोन का मतलब कि क्या होगा पहले समझ लेते हैं इसको। एलिफेटिक का मतलब आर, आर मैंने बताया था, एलिफेटिक जब भी आएगा तो आर लिखने का, ठीक है। कीटोन में क्या बताया था मैंने? सी डबल बॉन्ड ओ। क्या बताया था बच्चा? सी डबल बॉन्ड ओ। अब देखो आप खुद से सोचो, अब मैंने कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, पर मैंने देखो कितना एक ही बॉन्ड बनाया है, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या लगा सकते हैं हम लोग, यहाँ पर हम लोग लगा सकते हैं आर। ये देखो ये आर और ये आर दोनों भी क्या है, सेम सेम है। क्या है बच्चा? सेम सेम है। तो ये क्या, क्या हो जाएगा, ये नया टाइप आ जाएगा, सिंपल Ketones, राइट। अगर मैं यहाँ पर ऐसे कर दूँ, कैसे, यहाँ पर एक आर लगा देता हूँ, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ, और फिर यहाँ पर एक आर डैश लगा देता हूँ, यानी कि ये क्या हो जाएगा, मिक्स्ड कीटोन। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं समझा? अरे सिंपल है ना बेटा, जब दोनों साइड सेम सेम होगा। देखो सिंपल का एक एग्जांपल लेके दिखाता हूँ मैं आपको। देखो जैसे कि यहाँ पर मैं लगा देता हूँ सी एस थ्री, ठीक है, आर मतलब वही एलिफेटिक है अपना, सी डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पर भी मैंने लगा दिया सी एस थ्री। तो अब आप मेरे को बताओ ये भी सी एस थ्री, ये भी सी एस थ्री, दोनों भी क्या है, सेम सेम है, तो क्या हो जाएगा, simple ketone, that's it, simple. अब यहाँ पर देखो मैं क्या कर रहा हूँ, सी एस थ्री लगा रहा हूँ, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ लगा रहा हूँ, और यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ सी टू एच फाइव। अब देखो ये सी एस थ्री अलग है, ये सी टू एच फाइव अलग अलग है, तो दोनों भी क्या हो गया, अलग अलग। इसका मतलब क्या हो गया, मिक्स्ड कीटोन। सिंपल है, कुछ है ही नहीं ये सब, ठीक है। अब चलो आगे की तरफ चलते हैं, मैं बताऊंगा अभी क्या पूछेगा इस पेपर में, वो भी बताऊंगा, ठीक है ना। चलो देखो अब एरोमेटिक Ketones बच्चा, एरोमेटिक Ketones का मतलब क्या है? एरोमेटिक मतलब नाम से ही पता चलता है, एरोमेटिक रिंग होगा। तो देखो यहाँ पर एक रिंग बना दिया बेंजीन का, तो ये लोग ने बोल दिया सर ये एरोमेटिक कीटोन है। अब यहाँ पर बच्चे बोलते हैं सर ये एरोमेटिक नहीं है। अरे बेटा है ना एरोमेटिक, उसने क्या बोला कि मिनिमम कम से कम ना एक बेंजीन रिंग तो होना ही चाहिए। तो यहाँ पर अपने को एक बेंजीन रिंग दिख रहा है, तो इसका मतलब ये क्या है, ये हमारा एरोमेटिक Ketones. सबको समझ में आ गया, राइट, सिंपल है ये। चलो आगे की तरफ चलते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ Carboxylic acid. अब यही सेम वापस से बोल रहा है एलिफेटिक या फिर क्या होगा, एरोमेटिक। अब जैसे ही एलिफेटिक बोलेगा तो सब बच्चे क्या करेंगे, जैसे कि पहले देखो क्या बोला है Carboxylic acid ना, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग लगाते हैं Carboxylic acid मतलब क्या था, कौन सा ग्रुप था, सी डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पर था ओ एच, ऑलराइट। अब यहाँ पर एलिफेटिक बोला ना, एलिफेटिक मतलब मैं आर लगा दूंगा, राइट। एरोमेटिक बोला है तो मैं वापस से वही करूंगा। सबसे पहले क्या, C double bond O O H, ये मेरा Carboxylic acid ग्रुप है जिसे कहते हैं सी ओ ओ एच, ठीक है। ये Carboxylic acid का फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे एरोमेटिक बोला ना, एरोमेटिक, एरोमेटिक के लिए क्या करना पड़ेगा, अपने को बेंजीन रिंग लगा देना पड़ेगा। क्या लगा देना पड़ेगा बच्चा, बेंजीन रिंग लगा देंगे हम लोग, ऐसे करके फांसी का फंदा ऐसे करके अच्छे से बना लेना, ठीक है। ये बन चुका है हमारा फांसी का फंदा, यानी कि बेंजीन रिंग हो गया एरोमेटिक Ketones, सिंपल छे, ठीक है। चलो आगे की तरफ चलते हैं अभी हम लोग, ठीक है। ध्यान से देखो, अब यहाँ पर ये पूछेगा ना, समझा? क्या पूछेगा? ये पूछेगा। इसमें कैसे पूछेगा? देखो ये नेम रिएक्शन वाला है, रोसनमुंड रिडक्शन। अभी रोज डे आया था पता है ना, तो ये कौन सा है? रोसनमुंड रिडक्शन, ठीक है। तो इसमें कैसे करना रहता है, इसमें जो असाइल क्लोराइड है ना बच्चा, देखो असाइल क्लोराइड, असाइल क्लोराइड कैसे समझोगे? क्लोराइड का मतलब क्या है? क्लोरीन है, ठीक है। असाइल मतलब ये R C double bond O C L, ठीक है, पूरा का पूरा लगा रहेगा तो इसका कहेंगे असाइल क्लोराइड। अब इसको एच टू के साथ ट्रीट कर रहे हैं। अब मेरे को बताओ आप, एच टू को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, एच और एच, मतलब दो ही एच है ना, राइट। तो एच टू को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है। तो अब मैंने क्या किया, देखो ये एच, ये हमारा वन टी है, ठीक है ना, ये हमारी बबली के साथ चलेगा, तो क्या बन जाएगा बच्चा, बन जाएगा एच सी एल, ठीक है। और सी एल के प्लेस पे क्या आ जाएगा, एच आ जाएगा, राइट। तो बन गया देखो Aldehyde. ये देखो ना ग्रुप है ना अपने पास, C H O group, aldehyde. अब ये कौन सा Aldehyde है कमेंट सेक्शन बताना, यहाँ पे आर ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। रोसनमुंड रिडक्शन कैसे पूछेगा, what is Rosenmund reduction, तो आपको बोलना पड़ेगा acyl chloride is getting converted into aldehyde. समझ में आ गया रहेगा, ये एकदम सिंपल है, ठीक है। एक बार प्रैक्टिस कर लो, आपको और अच्छी तरीके से आ जाएगा, ठीक है। अब देखो मैंने आपको क्या नॉमेनक्लेचर नहीं करवाया अभी, ठीक है। नॉमेनक्लेचर के लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, चारों के चारों एक साथ कवर करने की कोशिश करूंगा। चलो अब आगे की तरफ चलते हैं हम लोग। अब आपको मैं टेक्स्ट बुक दिखाता हूँ। टेक्स्ट बुक में देखो क्या क्या दिया हुआ है। ये देखो ये ये हमारी टेक्स्ट बुक, राइट। अब इस टेक्स्ट बुक के अंदर ये हम लोग ने ये सब कर लिया, ये सब कर लिया, ठीक है। क्लासिफिकेशन वाला पार्ट हो चुका है हमारा। नॉमेनक्लेचर Abhishek Sir ने बोला कि लास्ट में करा देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या बताया सर ने यहाँ पर, हाँ देखो ये रोसनमुंड वाला बता दिया सर ने, ये देखो नॉमेनक्लेचर यही है। फिर उसके बाद ये इलेवंथ इलेवंथ के टेक्स्ट बुक का है, तो फिर ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। फिर इसके बाद रोसनमुंड रिडक्शन सर ने बोला इंपॉर्टेंट मार्क करो, ठीक है। तो मार्क किया कि नहीं किया, किया रहेगा, राइट। कि वीडियो को ऐसे ही देख रहे हो, ऐसे मत देखो यार, टाइम भी हमारे पास बहुत कम है। इसको ऐसे करके ना इंपॉर्टेंट करके ऐसे मार्क कर लो, राइट, रोसनमुंड रिडक्शन, ठीक है। चलो अब आगे की तरफ, अब यहाँ पर देखो ये वाला रिएक्शन है, पेज नंबर मैं आपको बताता हूँ, सुनो पेज नंबर 261 ओपन करो, मेरे साथ ओपन करो और एक बार देखो अच्छे से, ठीक है, जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखो यहाँ पर कैसा हो रहा है, यहाँ पर हमारे पास आर एम जी एक्स है। आर एम जी एक्स का मतलब होता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, सबको पता है। इसे हम क्या कहते हैं, जी आर होता है, ये हमारा जी आर, ये जो है ना आर एम जी एक्स, यानी कि ये क्या होता है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, एक टाइप ऑफ रिएजेंट है, ठीक है। अब देखो ये C D C L two के साथ ट्रीट हो रहा है। C D C L two का मतलब क्या है, C D C L two का मतलब होता है कैडमियम क्लोराइड। तो देखो मैं इसको कैसे कर रहा हूँ, एकदम सिंपल तरीके से आपको करके दिखाता हूँ। कैडमियम यहाँ पर है, ठीक है, ये देखो इसको मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, सी डी यहाँ पर सी एल, यहाँ पर सी एल हो गया कैडमियम क्लोराइड। और प्लस इसको मैं रिएक्शन करा रहा हूँ, किसके साथ रिएक्शन करा रहा हूँ, आर एम जी एक्स। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, देखो ये to R M G x है, कितना एम जी एक्स है, to R M G x है। तो सिंपल सी बात है ना, हमारे पास यहाँ पर एम जी एक्स भी कितना है, दो है, आर भी कितना है, दो है, सिंपल है एकदम। अब एम जी क्या है हमारा मेटल है, तो मेटल के पास चार्ज कौन सा आता है, प्लस का, ठीक है, और आर के ऊपर क्या आता है, माइनस का, ये आपको पता रहेगा, राइट। अब क्या हो जाएगा, अब सिंपल यहाँ पर देखो कैडमियम जो है इसके ऊपर क्या आएगा, इसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा सोचो, मेटल है, क्या आएगा, प्लस आएगा। क्लोराइड पे क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। तो याद रखना जो प्लस वाला रहता है ना, प्लस वाला, प्लस वाला कभी भी लाइक करता है किसको पता है क्या, माइनस वाले को। और जो माइनस वाला रहता है किस-, किसको लाइक करता है, लाइक यानी कि लव, लव किसको करता है, प्लस वाले को। तो अब आपको कुछ नहीं करना, आपको जस्ट ना इनको मिला देना है। तो आप कैसे मिलाओगे सोचो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, एकदम सिंपल तरीका है। देखो एम जी एक्स है ना, एम जी एक्स, इसको आप मिला दोगे किसके साथ, सी एल के साथ। देखो मैं यहाँ पे मिला रहा हूँ, देखो दो सी एल के साथ एम जी एक्स को मिला दिया, ठीक है। एम जी एक्स कितना था यहाँ पर, दो था, नहीं समझा मैं वापस से एक बार, देखो ज़्यादा हो गया खच्चर पच्चर, मैं समझाता हूँ सुनो। देखो वापस से एक बार, अभी समझ में आ जाएगा। यहाँ पर C D C L two है, यहाँ पर अपने को क्या समझता है कि सर कैडमियम एक है और क्लोरीन कितना है, दो है, ठीक है। यहाँ पर एम जी एक्स कितना बचा, एम जी एक्स भी दो है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर दो लिखा हुआ है, राइट। अब ये एम जी एक्स किसके साथ जा रहा है, ये दो सी एल के साथ चले जा रहा है, ठीक है। तो क्या बना दे रहा है देखो, two M G X C L. अब यहाँ पर जब मैं टू लिख रहा हूँ तो इसका मतलब एम जी एक्स भी टू है और सी एल भी अपना कितना है, टू है। इतना क्लियर हो गया रहेगा, राइट, कोई डाउट नहीं है। बचा क्या बताओ, दो आर बचा और क्या बचा, एक सी एल सी डी बचा। तो देखो ना are to C D लिख दिया, क्लियर हो गया, समझ में आ गया सर, थैंक यू सर। बेटा इसी बात पे ना वीडियो को शेयर करना, क्योंकि बहुत से आपके ऐसे बच्चे जिनके पास ये वीडियो नहीं पहुंच पा रही है, जिनको नहीं पता कि Abhishek Sir का चैनल भी है, ठीक है, तो उनको बताओ। अब आगे देखो, ये देखो, अब ये जो बन गया ना two M G X C L और आर टू सी डी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब इधर तक तो मेरा बात क्लियर हो गया है। मैंने यहाँ पे क्या बना दिया, आर टू सी डी। अब इसको ना मैं असाइल क्लोराइड के साथ ट्रीट कर रहा हूँ। असाइल क्लोराइड देखो अभी भी मैंने आपको पीछे बताया था, राइट, पीछे वाले में बताया था ना रोसनमुंड में, वही है, देखो कुछ नहीं है, ऐसे करके इसने लिख दिया है सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, यहाँ पर एक सी एल, यहाँ पर आर करके। वापस से देखो मैं इसको दो बार लिख रहा हूँ, R C double bond O C L, क्यों, क्योंकि यहाँ पर दो दिया हुआ है ना, इसके लिए मैं इसको कितने बार लिख रहा हूँ, दो बार, ये एक बार लिखा है दूसरी बार लिख दिया, ठीक है। आर टू सी डी है तो मतलब सी डी एक बार रहेगा और यहाँ पर एक आर रहेगा, यहाँ पर एक आर रहेगा। अब आप खुद से दिमाग लगाओ, मैंने स्टार्टिंग में डाला क्या था, मैंने स्टार्टिंग में मतलब R two C D, R two C D बनाया था, ठीक है ना। तो उसको बनाने के लिए मैंने किसका यूज़ किया था, C D C L two, तो मेरे को C D C L two वापस से चाहिए। समझ में आया कि नहीं आया? अभी आप मेहनत कर रहे हो तो आपके, आपको आपकी मेहनत का फल चाहिए कि नहीं चाहिए? चाहिए ना। तो वैसे ही मैंने C D C L two डाला था स्टार्टिंग में, तो मेरे को ये वापस से चाहिए। तो कैसे बनेगा सर? सिंपल है ना, यहाँ पर दो सी एल है तो फिर ये एक सी डी, ये कंबाइन हो गया, बन गया आपका, आ, C D C L two. समझा कि नहीं समझा? ये देखो ना, ये मैंने C D C, C D R two है ना, ये मैंने इधर लिखा हुआ है, ये जो है ना ये वाला, ये देखो मैंने इसको ऐसे लिखा हुआ है C D R R, focus कर रहे होगे तो दिख, समझ में आ रहा है, राइट। और ये जो था two R C O C L, दो आर था, दो था ना सब कुछ, तो मैंने इसको एक बार ऐसे लिखा, एक बार ऐसे लिखा, सिंपल सी बात है, राइट। अब ये सी एल सी एल और ये सी डी कंबाइन हो गया, क्या दे देगा, C D C L two, okay. बचा क्या, दो आर बच गया, ठीक है, और ये पूरा का पूरा दो बच गया, ऑलराइट। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इसको और दो आर को कंबाइन कर दूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, two R dash C O R, खत्म। यहाँ पर जब मैं टू लिख रहा हूँ तो इसका मतलब पूरे का टू है, खत्म। देखो ना, ये दो बार था, ये एक बार इधर, ये दूसरी बार इधर, और ये भी दो था, ठीक है ना। तो इन सबको मैंने कंबाइन करके लिख दिया, कीटोन बन गया। सिंपल है। इस वीडियो को रिवाइंड करके एक बार वापस से देखना ये, ठीक है, ये स्टेप एकदम इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। समझ में आया? क्यों? अगर ये समझ लोगे ना मेरी बात ध्यान से सुनो, ये समझ लोगे ना तो ये दोनों आ जाएगा, कौन सा वाला, इथेनॉल वाला और ये बेंजोइल वाला। ऑलराइट, अब आगे की तरफ चलते हैं, ठीक है बच्चा। अब देखो प्रिपरेशन ऑफ ये सब स्टैंडर्ड इलेवंथ वाला, ये सब कुछ नहीं पूछने वाला, ठीक है। अब स्टीफन रिएक्शन पे आते हैं। अब स्टीफन रिएक्शन की खासियत क्या है, पहले इधर देख लो, इस पीपीटी में देख के समझते हैं हम लोग, ठीक है बेटा, इस पीपीटी में देख के समझते हैं। देखो nitriles are reduced to amine imine hydrochloride by stannous chloride in the presence of hydrochloric acid when an acid hydrolysis gives corresponding aldehyde. This reaction is called as Stephen reaction. नहीं समझा सर, मैं बताता हूँ, सुनो। यहाँ पर क्या हो रहा है, अल्केन नाइट्राइल आपको याद रखना है सिर्फ और सिर्फ, R C triple bond N, ये देखो ना साइनाइड ग्रुप है, ऑलराइट। तो अब इसमें क्या हो रहा है, यहाँ पर ना टू एच के साथ ट्रीट कर रहे हैं, टू एच को मैं ऐसे लिख सकता हूँ एच और एच करके, राइट, और यहाँ पर क्या है एच सी एल है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर तीन बॉन्ड है ना, तो इसमें से एक बॉन्ड को मैं ब्रेक कर रहा हूँ, कौन सा, ये वाला जो एक बॉन्ड है ना, इसको मैं ब्रेक कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास आ जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन इसके पास आ जाएगा, राइट। और फिर अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर एक जो एच है इसको मैं यहाँ पर भेज दे रहा हूँ, ठीक है, सी के पास, और दूसरा जो एच है उसको मैं एन के पास भेज दे रहा हूँ। तो क्या बन जा रहा है देखो, R C H N H. अब ये जो एच सी एल है, ठीक है, इसको भी मैं किसके पास भेज रहा हूँ, एन के पास। तो देखो क्या बन जाएगा, एन एच एच सी एल। समझ में आ गया, सिंपल था ये। अरे सर इतना सिंपल है ये तो, मैं तो ऐसी खामोखा ऑर्गेनिक से डर रहा था, आप तो ऑर्गेनिक भी अच्छा पढ़ा लेते हो, राइट। तो अब देखो क्या करना है अपने को, ऑलराइट। चलो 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 फोकस करो वापस। यहाँ पर देखो एच थ्री ओ प्लस है, यानी कि क्या, वही अपना एच और ओ एच। अब क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर आपको ये समझ में क्यों नहीं आता है, क्योंकि यहाँ पर ना आपको दो molecule of H two O treat करना है। जैसे कि यहाँ पर देखो एक एच और ओ एच हो गया और एक एच टू और ओ करके, ऑलराइट, ऐसा समझना पड़ेगा आपको। अब देखो, अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, एकदम सिंपल, यहाँ पर जो एन एच एच सी एल है ना, एन एच एच सी एल है ना, इसको ये दो एच दे दे रहा हूँ, ठीक है ना, कौन सा एच दे दे रहा हूँ, दो एच दे दे रहा हूँ। तो पहले से इसके बाद दो एच है, ठीक है, और दो एच मिल गया तो क्या बन गया, एच फोर बन गया सी एल, ओके। अब क्या बचा, ओ बचा एक, ठीक है, तो मैंने ओ किसको दे दिया, सी को दे दिया, तो क्या बन गया, C H O, simple, right. H two O का मतलब ही होता है एच टू ओ <laughs> मतलब दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, तो एक ऑक्सीजन मैंने इसको दे दिया तो सी एच ओ बन गया Aldehyde, और दो एच मैंने एन एच, इसको एन एच एच सी एल को दे दिया तो एन एच फोर सी एल बन गया। सिंपल, एकदम क्लियर हो गया रहेगा, राइट। अब नेक्स्ट चलो देखो, अब preparation of ketones from nitriles, ये भी सिंपल है। देखो सबसे पहले मैग्नीशियम के पास चार्ज बनाओ, क्या होता है, प्लस, ठीक है। सी एस टी के पास क्या होता है, माइनस। इसमें कार्बन के पास क्या होगा, प्लस, नाइट्रोजन के पास क्या होगा, माइनस। अब प्लस वाले को प्लस से मिला दो, माइनस वाले को माइनस से। यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है, इस एक बॉन्ड को तोड़ दो, तो जैसे ही इस एक बॉन्ड को तोड़ोगे, राइट, तो फिर कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा। तो जैसे कि ये सी एस टी किधर चले जाएगा, सी के पास, राइट, और एन के पास क्या आ जाएगा, एम जी सी एल, देखो बन गया ये, ऑलराइट। अब इसको एस टी ओ के साथ ट्रीट कर दो, एस टी ओ का मतलब ही मैंने बताया था क्या, एच या ओ एच, ये दो हो सकता है, और यहाँ पर ये H two और O, सिंपल। अब क्या करना है, अब देखो ये जो N है इसको दे दो H2, तो क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा NH2, राइट। और एक और H यहाँ से दे दो, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, देखो ध्यान से NH3, खत्म, इसका काम हो गया। अब देखो क्या बचा है, ये OH है, इधर फोकस करो ना आप, ये जो OH है इसको MgCl को दे दो, क्या बन जाएगा MgClOH, ये देखो ये भी हो गया MgClOH, ओके. फिर यहाँ पर बचा क्या है, बचा एक O है, ये वो किसके पास जाएगा, इस C के पास चला जाएगा, तो बन गया एसीटोन। ये रिएक्शन आपको इसके लिए नहीं समझ में आ रहा है क्योंकि आप यहाँ पर वाटर का एक मॉलिक्यूल कंसीडर कर रहे हो, यहाँ पर वाटर के दो मॉलिक्यूल है। इसी, इसी बात पे मैं इसको एक बार और समझाऊंगा आपको, ठीक है। अब वापस से देखते हैं एक बार, ऑलराइट। Abhishek Sir थोड़ा सा जोश लाइए, क्या हो गया है बेटा, तबीयत खराब है थोड़ी सी, और कोई बात नहीं है, ठीक है। फिर मैं सोच रहा हूँ कैसी भी वीडियो बना दूँ आपके लिए। अब देखो यहाँ पर सी एस टी, यहाँ पर ना एम जी के पास प्लस, ओके बच्चा, सी एस टी के पास माइनस, सी के पास प्लस, नाइट्रोजन के पास माइनस। अब एन को मिला दोगे किसके साथ, एम जी सी एल के साथ, ठीक है। और सी एस टी को मिला दोगे किसके साथ, सी एस टी को आप लोग मिला दोगे सी के साथ, ठीक है, तो ये बन जाएगा, ओके। अब ये बनने के बाद मैं क्या बता रहा हूँ, एस टी ओ का मतलब क्या होता है, एच और ओ एच, ऑलराइट। ये एक बार ऐसा कंसीडर करो और एक बार एच टू और ओ। अब देखो एन को पहले मिलाओ एच टू के साथ, एन एच टू हो गया, और इसका ये भी हाइड्रोजन के साथ भी मिला दो तो टोटल क्या हो गया, एन एच थ्री हो गया, राइट। अब ये एम जी सी एल है, ये एम जी सी एल को मिला दो किसके साथ, ओ एच के साथ, तो क्या बन जाएगा M G C L O H, okay. बचा क्या, ऑक्सीजन तो यहाँ पे बच रहा है ना एच टू का ओ, ठीक है, तो ये इसके साथ मिल जाएगा C S T C, C S T के साथ, तो बन गया एसीटोन। यहाँ पर एक और एग्जाम्पल दिया बेंजीन के रिगार्डिंग, इसको भी ट्राई करना, ठीक है। चलो आगे चलते। अब ये इटार्ड रिएक्शन और ये वाला रिएक्शन और ये रिएक्शन, ठीक है, और ये वाला रिएक्शन, ये चारों के चारों रिएक्शन, कितने रिएक्शन, चारों के चारों रिएक्शन आपको क्या करने पता है, आपको सिंपली ना ये चारों के चारों रिएक्शन मिलेंगे। कहाँ पर मिलेंगे बच्चा, ये आपको मिलने वाले हमारे इधर पे आई बटन एक आएगा, उसके ऊपर क्लिक करना, ठीक है। ये चारों के चारों रिएक्शन आपको मिल जाएंगे, ऑलराइट। तो चलो मैं आपको मिलने वाला हूँ अभी नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए Radhe Radhe, thank you so much for watching me. चारों के चारों रिएक्शन दिए हुए हैं, अभी थोड़ा सा एफर्ट्स लगाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, ठीक है, आई बटन पे चेक करो, प्लेलिस्ट में जाओ, बनाया है वहाँ पर, चारों के चारों रिएक्शन कर लो अच्छे से, ठीक है। चलो मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए राधे राधे। मैं बोल रहा हूँ अगर आप लोग चेक करोगे तो आप फायदे में रहोगे, दैट्स इट. बनाया पहले से इसका वीडियोस, देखो जा करके डिटेल में बनाया चारों भी, और चारों में से एक ना एक पक्का आएगा, देखना। Bye bye.